दुनिया की बहुत सी बातों को हम समझ लेते हैं और बहुत ऐसी बातों को भी जानते हैं जो हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है। उसके बिना भी जीवन चलेगा। स्कूल में भी पढ़ने जाते हैं तो बहुत से ऐसे विषयों को पढ़ लेते हैं जिसको न भी पढ़ें तो चलेगा, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण है उसके बारे में हम समझने की चेष्टा नहीं करते। गणित न पढ़ो तो भी चल सकता है, भूगोल न पढ़ो तो भी चल सकता है आपका जीवन, इतिहास न जानो तो भी चल सकता है। ऐसे ही बहुत सारी बातें हैं, न जानो तो भी चलेगा, लेकिन आप खुद अपने जीवन को न जानो तो चलेगा कैसे? आप अपने बारे में न जाने तो नहीं चलेगा, लेकिन जानने योग्य को भी हम जानने की चेष्टा नहीं करते। मुझे जीवन मिला है और मुझे जीना है, तो कैसे जीना है ये तो जान लेना है। मोबाइल आपको किसी ने गिफ्ट दिया, अब मोबाइल कैसे चलाना है ये तो आप पूछ करके सीख लेते हैं। कहीं आप बाजार जा कर के कंप्यूटर खरीद लाते हैं, कंप्यूटर कैसे चलाना है सीख लेते हैं, मोटरसाइकिल कैसे चलाना है सीख लेते हैं, कार कैसे चलानी है सीख लेते हैं। जीवन कैसे जीना है ये हम सीखने की चेष्टा ही नहीं करते हैं। और जिन चीज़ों का अभी मैं नाम ले रहा था, यदि बिना जाने समझे उसको चलाना शुरू कर दो, मोबाइल बस यूं ही बटन दबाते रहो, तो जो मोबाइल से लाभ मिलना चाहिए वो नहीं मिलेगा। गाड़ी मोटर है, कंप्यूटर है, <clears throat> बस यूं ही उसको आड़े तिरछे बेढंगे ढंग से काम लो तो जो उससे फ़ायदा मिलना चाहिए वो फ़ायदा नहीं मिलेगा। ऐसे ही जीवन है। <clears throat> जीवन को बिना सोचे समझे जिएंगे तो जीवन का लाभ नहीं मिलेगा। देखो, जीना केवल पर्याप्त नहीं है। जैसे मैंने भी कहा ना कि आपके पास मोबाइल का होना ही पर्याप्त नहीं है, आपके पास गाड़ी का होना ही पर्याप्त नहीं है, लेकिन उससे लाभ लेना पूरी तरह से वो महत्वपूर्ण है। ऐसे ही जीवन का मिलना ही महत्वपूर्ण नहीं है, जीवन को सही ढंग से जीना और पूरा लाभ पाना जीवन का, यही महत्वपूर्ण है। जब हम इस जीवन से बहुत कुछ पा सकते हैं तो थोड़े में ही क्यों संतोष कर लेते हैं? जैसे कोई किसी खजाने में जाए जहां पर रत्न है, वहां जाए और वो ज़्यादा से ज़्यादा ला सकता है, उनको पूरी छूट है, लेकिन एक मुट्ठी भर के ला रहा है। अरे ज़्यादा भी ला सकते थे आप, लेकिन नहीं, आप एक मुट्ठी भर लेकर के आ गए। ऐसे ही ये जीवन, इस जीवन में आप उतना पा सकते हैं जितना बुद्ध पा गए, आप उतना पा सकते हैं जितना महावीर पा गए, KABIR पा गए। और बताऊं, आप उतना पा सकते हैं जितना जो सबसे ज़्यादा धनी आदमी है ना, जितना पाया उतना आप पा सकते हैं। सबसे बड़े पद पर किसी ने पहुंचा है, आप वो भी पा सकते हैं। बहुत सारी विद्या आप, आप पा सकते हैं, लेकिन मैंने अभी कहा था ना कुछ देर पहले, बहुत सारा धन न भी पाओ, भैया इसको कम कर दो, बहुत सारा धन न भी पाओ, उतना ही धन मिल जाए जितना काम चल जाए, कोई बात नहीं है। बहुत बड़े पद पर न जाओ, कोई बात नहीं है, जहां है वही बड़ा पद है, अपने घर में है बस। किसी के पति हैं, किसी के पिता हैं, किसी के पुत्र हैं, बस आप पुत्र हो गए। किसी की सास, किसी के बहू, यही का कम पद है। बहुत बड़े, बहुत शास्त्र के ज्ञाता नहीं हुए, कोई बात नहीं। जीवन के बारे में के जाने के नहीं, ये असली बात है। जीवन को सही ढंग से जीना सीख गए तो जीवन में सही परिणाम आने लग जाएगा, सही रिजल्ट आने लग जाएगा। और बिना सोचे समझे जिएंगे, बस यूं ही जीते चले गए तो फिर क्या होगा? बस वही है, कमाओ खाओ जियो।
अच्छा, बीच में फिर बाल बच्चे पैदा हो गए, अच्छा उनको फिर पालो पोसो, पढ़ाओ लिखाओ, उनके शादी ब्याह करो, उनके लिए खान, उनके लिए घर द्वार की व्यवस्था करो, नौकरी चाकरी खेत बाड़ी की व्यवस्था करो, और ऐसा करते करते वृद्ध हो गए, खत्म हो गए। बस मैं कह रहा था यह तो करो ठीक है, लेकिन इससे ज़्यादा आप पा सकते हैं, आप और बहुत कुछ पा सकते हैं जिससे चूक रहे हैं, उस शांति को चूक रहे हैं, उस सुख को चूक रहे हैं, उस आत्मानुभूति से चूक रहे हैं जो हम कर सकते हैं, कर सकते हैं। तो वो काम हमको कर लेना चाहिए। मान लो कोई कहता है कि देखो ये तो बड़ी बड़ी बातें हैं, किसी का कल्याण का होना, मोक्ष का होना, शांति का अनुभव करना, कोई बात नहीं, लेकिन जहाँ हो सुख से तो रह सको, जहाँ हो वहाँ सुख से तो रह सको, बस इतना तो कर सको भला। लेकिन आप देखेंगे घरों में जाओ तो ऐसा कोई कहने वाला नहीं मिलेगा कि क्या बताएं, पूरे घर के लोग भोजन कर रहे हैं और मुझे भोजन नहीं दे रहे हैं, सबके पास पर्याप्त कपड़े हैं और मुझे ठीक से तन ढकने को भी कपड़े नहीं दे रहे हैं, सब लोग तो घर में रहते हैं, मुझे घर से बाहर रखते हैं। ये शिकायत कोई नहीं करता है। शिकायत क्या करते हैं? मेरे मन के अनुसार लोग करते नहीं हैं, मुझसे लोग प्रेम नहीं करते, मेरा लोग सम्मान नहीं करते, मेरी निंदा करते हैं, मेरी बुराई करते हैं, वो ये गलती वो करता है, ऐसी ऐसी गलती करता है, वो करता है, ये करता है। ये सब के मन में शिकायत, चाहे वो बड़े घर वाले हों, चाहे छोटे घर वाले हों, चाहे वो आ, बड़ी गाड़ी वाले हों, चाहे छोटी गाड़ी वाले हों, बड़े पद वाले हों, चाहे कम छोटा पद वाला हो, सबके जीवन में यही शिकायत बना रहता है। किसी से पूछो, कहो भैया, मिले जुले पूछे, कहो भैया कैसे हैं, हाल चाल सब बढ़िया है, सब आनंद से है, बैठे रहो कुछ देर बातचीत करो, बातचीत करो, बस बातचीत करते करते क्या निकलेगा, क्या बताएं, आजकल के लड़के लोग तो कलयुगी हो गए हैं, बात मानते ही नहीं है। बहुत जल्दी वो अपने परिवार की शिकायत करना शुरू कर देंगे, गांव वालों का शिकायत करना शुरू कर देंगे, अपने रिश्तेदारों का शिकायत करना शुरू कर देंगे, और ऐसे आगे बढ़ते बढ़ते राजनेताओं का शिकायत करने शुरू कर देंगे, सबका, चाहे वो जहाँ गए हैं, मान लो उनको अनुभव किसी चिकित्सालय का हुआ तो डॉक्टरों की शिकायत करना शुरू कर देंगे, यदि कोई विद्यालय में काम करता है तो विद्यालय वालों की शिकायत करना शुरू, जहाँ जो है वहाँ वह आदमी खुश नहीं है।
कई बार देखो तो अपने से भी खुश नहीं है, अपने से भी खुश नहीं है। जो उनको शरीर मिला, आप देखें, जो उनको शरीर मिला उस शरीर से खुश रहना चाहिए। क्या करते हैं, मैं उतना सुंदर नहीं हूं जितना सुंदर वो हैं, ये तो कर रहे हैं ना शिकायत, मैं उतना सुंदर नहीं हूं, मेरी आंखें वैसी नहीं हैं, मेरे पास वो नहीं है। गुरुदेव जी के पास एक आदमी आया, बैठे थे, बातचीत होने लगी, तो उन्होंने कहा साहब जी मेरी आंखें तो बहुत छोटी-छोटी हैं। गुरुदेव जी ने कहा देख पाते हो ना? हाँ देख तो पाता हूँ, तो फिर और क्या चाहिए। लेकिन उन्हें अपनी आंख से संतुष्टि नहीं है, लोगों को अपने चेहरे से संतुष्टि नहीं है, लोगों को अपने पति से पत्नी से संतुष्टि नहीं है, लोगों को अपने घर वालों से संतुष्टि नहीं है, अपने घर मकान अपनी आमदनी से संतुष्टि नहीं है। कैसा जीवन होगा बताइए आप? क्या आप अपना चेहरा बदल के कहीं अलग से ले आएंगे? अपने हाथ पैर को बदल देंगे, अपनी आंखों को बदल देंगे? नहीं। तो जो है उसको स्वीकार करो। जो घर वाले मिले हैं, जो माता पिता मिले हैं, उनको स्वीकार करो, उन्हीं के साथ जीना है। ऐसा थोड़ी कि आप अब तो जन्म तो हो गया माता पिता से, लेकिन अब माता पिता को मुझे बदलना है, एक्सचेंज करना है, कैसे करोगे? शादी हो गई है, कितना एक्सचेंज करते रहोगे? अब बच्चा पैदा हो गया, बच्चा बड़ा नालायक निकला है, इस बच्चे को बदलना है, कपड़ा लगता है जो बदल दोगे? उसी बच्चे के साथ जीना है, उन्हीं माता पिता के साथ जीना है, उन्हीं परिवार के लोगों के साथ जीना है, तो खुश क्यों नहीं है? वही शरीर के साथ जीना है तो खुश क्यों नहीं है? यही कहता हूं कि यह जीने का गलत तरीका है। हमारी पढ़ाई में भी, हमारे समाज में भी और सब चीज़ें तो बताई जाती हैं बहुत कुछ, जिससे आप दुनिया में विकास करें, उन्नति करें, लेकिन एक चीज़ रह जाती है, जीवन कैसे जिए, जीवन को सुंदर कैसे बनाएं, इन बातों की चर्चा लोग करते नहीं। कितनी बार मैं सत्संग में कहा करता हूं कि अभी मैं यहीं बैठकर राजनीति की चर्चा कर दूं शुरू, तो राजनीति के संबंध में बहुत लोग अपने अपने विचार देने लगेंगे।
और बहुत बारीकी से जिनके बारे में हम जानते भी नहीं हैं, उन राजनीतिज्ञों के बारे में भी वो बढ़िया अच्छे से बता सकते हैं। यदि मैं यहाँ पर बैठ करके फिल्मी दुनिया की चर्चा कर दूं, फिल्म की, तो फिर उसके बारे में ही बताने वाले मिल जाएंगे और बहुत बारीकी से ना। अभी अब नया कौन सा फिल्म आ रहा है, उसमें कौन सा गीत है, उसमें कौन एक्टर, कौन एक्ट्रेस, कौन विलेन, सब बता देंगे। कब रिलीज होने वाला है सब उनको पता है। जब भी मैं चर्चा करूं खेल के बारे में, तो खेल के संबंध में भी बहुत सारी जानकारी और विचार विमर्श करने वाले लोग मिल जाएंगे। लेकिन यही जानकार लोगों से जो खेल के बारे में बहुत कुछ जानते हैं, फिल्म दुनिया के बारे में बहुत जानते हैं, राजनीति के संबंध में बहुत जानते हैं, देश दुनिया के संबंध में बहुत जानते हैं, उन्हीं से पूछा जाए जीवन क्या है, तो फिर बताना कठिन है। जीवन किसे कहते हैं और जीवन का सही उपयोग क्या है, जीवन की सार्थकता किसमें है, सफल जीवन किसे कहते हैं। यदि ये बात पूछने लग जाएं कि आप कब मानेंगे कि मेरा जीवन सफल है, क्या पा जाएंगे तब? जरा सोचिए, मेरे पास इतना धन हो जाएगा तब मैं अपने जीवन को सफल मानूंगा। कितना धन हो जाएगा तब मानेंगे आप? कोई तय है? तय भी नहीं है अभी, अभी तो तय भी नहीं है। कितना बड़ा मकान हो जाएंगे, हो जाएगा तब मानेंगे कि मैं जीवन मेरा सफल है। कौन सी गाड़ी घर में आ जाए तब आप मानेंगे कि मेरा जीवन सफल है। या कितने बड़ा पोस्ट मिल जाए, सरपंच बन जाए, अच्छा विधायक बन जाए, क्या बन जाएंगे तब आप अपने आप को सफल मानेंगे? अभी तो हमने तय भी नहीं किया है, सच तो ये है। लेकिन भाग रहे हैं, भाग रहे हैं, कुछ मिल जाए, कुछ हो जाए, कुछ भी नहीं हुआ है। इसका मतलब यही हुआ ना, हमने कभी जीवन को समझने का प्रयास ही नहीं किया है। और सुकरात ने वर्षों, हजारों वर्ष पहले कहा, अपरीक्षित जीवन दुखद है। मतलब जिस जीवन का निरीक्षण परीक्षण नहीं किया गया है तो वो जीवन सही परिणाम कभी नहीं दे सकता है। कोई भी काम, कोई भी काम बिना सोचे समझे आप दुकान शुरू कर दो, बिना सोचे समझे खेती शुरू कर दो, बिना सोचे समझे बातचीत किए शादी कर दो, बिना सोचे समझे आप मकान बना लो, कोई भी काम बिना सोचे समझे आप कहीं घूमने चले जाओ, क्या परिणाम लाएगा? गलत लाएगा, सही नहीं आएगा।
काम बिगड़ेगा ही, बिना विचार करे कोई काम करोगे तब। अच्छा, ये बात तो हम लोग बहुत बचपने से याद है, ये, ये जो सूत्र है बहुत बचपने से याद है। कौन सा सूत्र? बिना विचारे, याद है ना, जो करे क्या होता है, सो पाछे पछताए। और आगे भी पता है क्या होता है, काम बिगाड़े, ये भी पता है। अच्छा, आगे भी पता है, जग में होत, सही है ना। <laughs> कितनी बड़ी बात हो जाती है, बिना विचारे जो करे सो पाछे। अच्छा, पछता भी रहे हैं। अच्छा, कई लोग तो यहाँ तक पछताते हैं, लड़ते लड़ते कहते हैं पति पत्नी, तुम्हारे साथ शादी करके मैंने बहुत बड़ी गलती की। <laughs> मतलब अब शादी हो गई, यहाँ तक बाल बच्चे भी आ गए, फिर भी पछता रहे हैं। और गिरधर कवि क्या कहते हैं, जो बिना विचारे जो करे सो पाछे काम बिगाड़े आप नो। काम भी बिगड़ेगा और बड़ी बात ये भी हो जाएगी, आपकी हंसी भी होगी जगत में, फजीती होगी। लेकिन इसी को उलट दो, सोच समझ करके। KABIR साहब की पंक्ति याद करो, विचार करो, करहु विचार तो सब दुख जाई, कर विचार विकार परिहर तरण तारण सोय, कहाँ ही KABIR भगवंत भजुनर दुत्या और न कोय। विचार करके करो। जब विचार पूर्वक कोई काम करेगा तो गलत नहीं होगा, सही होगा। ख्याल करो, यदि विचार पूर्वक कोई खाए, कोई पिए, तो गलत चीजों को खाएगा पिएगा। यदि कोई एक आदमी जो गुटखा खाता है, तमाकू खाता है, बीड़ी और सिगरेट पीता है या शराब पीता है, वो जो कुछ भी खा रहा है गलत चीज, यदि उसे ही उससे बात करे, विचार करे, क्या मैं गुटखा खा रहा हूं, तो गुटखा से ही पूछ लो, तुम्हारे खाने से या तमाकू के खाने से क्या मेरा स्वास्थ्य अच्छा होने वाला है, मेरे दांत की और चमक बढ़ने वाली है, मेरा धन बढ़ने वाला है, आने वाली पीढ़ी को अच्छा आदर्श मिलने वाला है? तो वो तमाकू या वो गुटखा बोलेगा कि मूर्ख, तमाकू और गुटखा खा खा करके अपना स्वास्थ्य बर्बाद कर रहे हो, दांत खराब कर रहे हो और धन की बर्बादी और आने वाली पीढ़ी के लिए गलत आदर्श स्थापित कर रहे हो। क्या वो आदमी खा पाएगा? सोचा समझा नहीं, बस किसी के देखे सुने उन्हें खाना शुरू कर दिया, बिना सोचे समझे। खाना हो पीना हो, आदमी यदि सोच लेना तो रोज जो भोजन करते हैं ना, उसमें बहुत सारी गलतियां वो भी नहीं करना शुरू कर दे, वो भी नहीं करेगा। सोच समझ करके काम करो। किसी से मित्र बना, किसी को मित्र बनाते हो, और किसी के साथ संबंध बनाते हो, रिश्तेदारी बनाते हो, सोच समझ कर करो। और कोई ये कोई बड़ी बात हो गई। जैसे एक सरल उदाहरण दूं मैं, आपकी घर की बेटी है, शादी लायक हो गई है, अब संबंध किससे बनाना है? बिना सोचे समझे कर दोगे या किसी का आमदनी को देख करके, किसी के कोई स्टेटस को देख करके आपने शादी कर दी? ये भी तो देखो, आप भगत घर की बिटिया है, अभी जीवन में कभी उन्होंने जाना ही नहीं कि अंडा मांस मछली खाना चाहिए, और चूंकि उसके पास धन ज्यादा है और आप ऐसे घर उनकी शादी कर दिए, तो आप सोचे समझे कि नहीं सोचे समझे, नरक में जाएगी कि नहीं जाएगी? वो जीवन भर वो रोएगी। या ऐसे ही बहू लाना है, पूरा सात्विक पवित्र घर है, बढ़िया से, कभी कोई चीज गलत नहीं खा। समय मेरे मन की दशा कैसी होनी चाहिए, सोचें कभी इस चीज को। अंत में मेरे मन की स्थिति कैसी होनी चाहिए? क्या यह लगना चाहिए कि जिसके लिए मैंने जीवन पाया, जीवन का काम मैंने पूरा कर लिया है और मैं अब यहां से विदा होने के लिए पूरी तरह तैयार हूं, मैं संतुष्टि भरा समापन करने वाला हूं। ये एक फीलिंग्स आपके भीतर में होनी चाहिए, बस मैं संतुष्ट हूं और मैं बिल्कुल जाने को तैयार हूं, मुझे कोई चिंता नहीं, मैं कितना जिया कोई मतलब नहीं, बस जितना जिया पर्याप्त था। ये संतुष्टि का भाव आना चाहिए। लेकिन मैं समझता हूं हम में से अधिकतम लोग हैं जिनका अफसोस भरा समापन होने वाला है। क्या होगा? इतना सुंदर जीवन मिला था मुझे, इस जी-, सुंदर जीवन में मैं अपने आप, अपने मन को मैं पवित्र बना सकता था, जीवन को निर्मल बना सकता था, अमुक आदमी से क्षमा मांग सकता था, अमुक आदमी को क्षमा कर सकता था। मैंने क्यों बर्बाद किया जीवन को? और इसी के लिए जिसको सब कुछ छोड़कर जाना है, जरा ध्यान दीजिए इस चीज को, जिसे आप पुनः प्राप्त कर सकते हैं, किसी कारण से यदि खो भी जाए, जिसे आप पुनः प्राप्त कर सकते हैं उसको तो बहुत संभालते हैं, बहुत संभालते हैं। और जिसे आप पुनः प्राप्त नहीं कर सकते हैं, क्या उसको भी संभाल पाते हैं? नहीं संभाल पाते हैं। क्या अपने समय को संभाल पाते हैं? क्या अपने जीवन को संभाल पाते हैं? जो एक बार चला गया, आपका कोई सामान खो गया, आपका पर्स खो गया, फिर से प्राप्त कर सकते हैं। आपका धन खो गया, फिर से प्राप्त कर सकते हैं। आपका मोबाइल खो सकता, खो जाता है, फिर से प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन क्या बीते हुए समय को फिर से प्राप्त कर सकते हैं? क्या जीवन को फिर से प्राप्त कर सकते हैं? नहीं कर सकते। और उसी जीवन में वह काम कर डाले जिसको छोड़ के जाना है, और उससे चूक गए जो साथ में चलने वाला है। अद्भुत है ना? उससे चूक रहे हैं, अभी भी चूक रहे हैं, अभी भी चूक रहे हैं।
गुरुदेव जी ने बीजक व्याख्या लिखते हुए ये बात लिखी है उन्होंने कि जीवन में जो समय मिला, जीवन में जो समय मिला है, इस मिले हुए समय में आप धन कमा सकते हैं, आप विद्या अर्जन कर सकते हैं, आप बड़े पोस्ट पर जा सकते हैं, बहुत कुछ अर्जित कर सकते हैं, लेकिन जो कुछ भी आपने अर्जित किया है, जो कुछ भी आपने संग्रह किया है, कमाया है, जो भी ऐश्वर्य है, उन सबको लौटा करके आप जीवन के समय को बढ़ा नहीं सकते। मैं एक उदाहरण दूं, बहुत पुराना है, कई बार कहा। एक व्यापारी था और व्यापारी बहुत धन कमाया, बहुत कुछ उसने अपने पास में इकट्ठा कर लिया और जमा करते करते वो कितना धन कमा लिया? 3 करोड़ स्वर्ण मुद्राएं, 3 करोड़ सोने के सिक्के, नहीं एल्युमिनियम और लोहे के नहीं, सोने के सिक्के, चांदी के भी नहीं, 3 करोड़ सोने के सिक्के, इतना वो इकट्ठा कर लिया। और इकट्ठा करने के बाद उसके मन में आया, बस अब धन नहीं कमाना है, इस धन का मुझे अब उपभोग करना है, इसका अब आनंद लेना है, क्योंकि धन तो पर्याप्त हो गए, अब मुझे जीवन का आनंद लेना है। ऐसा उसने निर्णय लिया। और जैसे ही निर्णय लिया, पीछे से एक आवाज आई कंधे पर हाथ रखते हुए, बस जीवन का समय पूरा हो गया, चलो मेरे साथ। लौट कर देखा तो मौत खड़ी है, मौत खड़ी है। उसने कहा, अरे रुको भाई, अभी तो मैं कम, धन कमा के फुर्सत पाया हूं और आप कहते हैं चलो। नहीं नहीं, मुझे अब कुछ इतना धन कमाया हूं, इसका उपयोग करना है, मुझे आनंद लेना है इस धन का, मुझे अभी रुक जाने दो। उसने कहा बस चलना है। उसने कहा अब मौत के सामने क्या करे, अब मौत सिकंजा कसने लगा। अब वो घबराया। उसने कहा, बहुत अनुनय विनय किया, कौन सुनता है अनुनय विनय? KABIR साहब ने बहुत अच्छी बात कही, उस समय का दृश्य खींचा है। एक तो निहुर पांव परि बिनवय, बिनति किए नहीं माने हो, ये साहब ने कहा है बीजक में। एक तो निहुर पांव परि बिनवय, विनती किए नहीं माने हो। यदि कोई आदमी जज है, उनसे विनती करो हो सकता है मान जाए, हो सकता है जज ने कह दिया तो राष्ट्रपति तक मान जाए, मौत नहीं सुनने वाली है। साहब कहते झुक झुक कर कोई प्रणाम करे, एक तो निहुर पांव परि बिनवय, विनती किए नहीं माने हो, अन चिन्हे रहे न चिन्हारी, सो कैसे पहचानबे हो। जीवन भर सत्य से आप पहचान नहीं किए, स्वयं से परिचय प्राप्त नहीं किए। अब मौत के समय कैसे परिचय प्राप्त करोगे? अब तो समय ही नहीं रह गया है। उस समय फिर उसने क्या कहा, निवेदन किया, एक काम करो, जीवन तो नहीं बढ़ा सकते, लेकिन एक निवेदन है, साल भर रहने दो, ज़्यादा नहीं तो साल भर। क्या कहा? साल भर रहने दो। उसने कहा नहीं, समय खत्म। फिर से अनुनय विनय किया। अब उसका थोड़ा सा मानवीय चाल, मनुष्यों के जो सिस्टम होता है, थोड़ा सा उसको उसने प्रयोग किया। क्या किया? एक काम करो, मुझे साल भर नहीं तो छः महीना रहने दो, जो तीन करोड़ कमाया हूँ ना स्वर्ण मुद्रा, उसमें से एक करोड़ आपको दान कर देता हूँ, एक करोड़ दान कर देता हूँ, या आप जहाँ कहें मैं वहाँ चैरिटी कर दूँ। अंत में क्या हुआ? उसने कहा नहीं, चलना है। फिर उसने क्या किया, धन के समय को घटाया, धन को बढ़ाया और समय को घटाया, और कम और कम करता चला गया और समय को बढ़ाता, पैसा बढ़ाता चला गया। अंततः क्या हुआ, एक घंटे का समय मांगा, एक घंटे का, एक घंटे का समय मांगा, फिर भी नहीं मिला और तीन करोड़ देने को तैयार हुआ, नहीं माने वो। अंत में उन्होंने कहा, कहते कहते, एक काम करिए, मुझे एक लाइन लिखने का वक्त दे दो, एक संदेश लिखना चाहता हूँ दुनिया वालों के लिए। मौत ने कहा लिख लो, एक लाइन लिखने का वक्त देता हूँ। वो उसने जो लिखा उसके बारे में जानना चाहते हैं, उसने क्या लिखा? उसने एक वाक्य लिखा कि जीवन के प्रत्येक क्षण के महत्व को समझो। मैं तीन करोड़ स्वर्ण मुद्रा दे करके भी मैं अब जीवन के एक घंटे को लौटा नहीं पा रहा हूं। इतना महत्वपूर्ण होता है, जो कभी नहीं लौटा सकते उसको हम यूं ही बर्बाद करते चले जा रहे हैं। इसी जीवन में मैंने कहा ना, आनंद का अनुभव कर सकते हैं, सुख का अनुभव कर सकते हैं, आपस में प्रेम का अनुभव कर सकते हैं, सुंदर स्वास्थ्य का अनुभव कर सकते हैं, सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन इसी जीवन में तो हम दुख का अनुभव कर रहे हैं, अशांति का अनुभव कर रहे हैं, घृणा का अनुभव कर रहे हैं। इसी जीवन में हम बीमारी का अनुभव कर रहे हैं, गरीबी का अनुभव कर रहे हैं, लड़ाई और झगड़े का अनुभव कर रहे हैं। नहीं, आप अपने जीवन में बदलाव ला करके मन चाहा परिणाम प्राप्त कर सकते हैं, ये आप जानो। मैं ये कहना चाहता हूं। अच्छा, क्यों कहना चाहता हूं? क्या ये मेरा ओपिनियन है? क्या मेरे विचार हैं? <clears throat> सबके जितने संत हुए हैं ना और जितने शास्त्र लिखे गए हैं ना, सबके यही विचार हैं। आखिर उपदेश ही क्यों देते संत? पुस्तक में ही शास्त्रों के शास्त्र क्यों लिखी जा रही है? क्योंकि उनको पता है मनुष्य में परिवर्तन की संभावना है, मनुष्य में परिवर्तन की संभावना है। एक कुत्ते को, एक शेर को आप हजार उपदेश करो कि शाकाहारी बन जाओ, वो उसको उपदेश करने से क्या वो परिवर्तन आएगा? नहीं आने वाला है, वो वही रहेगा, नहीं आएगा। लेकिन एक आदमी को जो शराब पीता है, आप उसे समझा बुझा करके, सही आ, का निर्णय करके, सही बात बता करके वो शराब छोड़ सकता है। एक आदमी चोरी छोड़ सकता है, हिंसा छोड़ सकता है, एक आदमी कटु बोलना छोड़ सकता है, क्रोध छोड़ सकता है। मैंने कहा ना, परिवर्तन की संभावना है, बदलने की संभावना, यही तो मनुष्य की विशेषता है, यही मनुष्य की विशेषता है। प्रकृति की ओर से मानव को बहुत सारे वरदान मिले हैं और सबसे बड़ा वरदान वैसे सब प्राणियों को मिला है, लेकिन मानव को जो विशेष वरदान मिला है प्रकृति की ओर से, वो क्या है? वह वरदान है मन पसंद के रास्ता चुनने की स्वतंत्रता। मन पसंद का रास्ता चुनने की स्वतंत्रता। हम जब चाहें अपने रास्ते में परिवर्तन कर सकते हैं। ध्यान दीजिए, यहां पर जब गए और आगे जाकर के तिराहा मिला, आप चुनाव कर सकते हैं, सीधा जाएं या बाएं मुड़े, ये चुनाव आपका है, आपका है, आप चुनते हैं, आप चुनाव करते हैं मुझे सिगरेट पीना है, और आप चुनाव करते हैं मुझे सिगरेट नहीं पीना है। आप चुनाव करते हैं मुझे शराब पीनी है, आप चुनाव करते हैं मुझे नहीं पीना है। आप बदल सकते, मैं यही कह रहा हूं, हर आदमी में योग्यता है, हर आदमी में योग्यता है, और इसके लिए पढ़ने लिखने की कोई जरूरत नहीं है। अक्षर ज्ञान न हो तो भी आप कर सकते हैं, तो भी आप अपनी गलतियों को छोड़ सकते हैं। यही तो भजन, यही तो साधना है। संत लोग क्या बताते हैं, आप में संभावना है, आप कर सकते हैं, और इसी से तो जीवन सुंदर बनने वाला है, इसी से जीवन में अच्छा परिणाम आने वाला है, यही परिणाम आने वाला है, जैसा आप चाहते हैं वैसा। मैंने कहा ना, मकान को उदाहरण क्या दिया, जैसा मन पसंद का आप नक्शा बनाएं और वैसा ही मकान बना, तो जीवन का भी एक नक्शा बना लो बस। और फिर यदि वो गलत है तो आप कहीं पर गलती हो रही आज तक, जो आपने नक्शा बनाया और आज के जीवन शैली को देख लो, बच्चे को संभाल लो ना, आप लोग आनंद ले रहे हैं ना, किसी की समझ बात नहीं आएगी मेरी। छगन जी अब कब से वो कर रहा है, मैं सोच रहा था कि अब तो कोई सावधान हो जाए, अंत में मुझे फिर एक्शन लेना पड़ा। ठीक है, मैं नहीं कह रहा हूँ, वो हमारे साथी हैं ना श्रोतकर जी, वो क्या कहते हैं कि बच्चों को लेके आओ और बच्चे भी लाभ लेंगे, आप लेंगे। मैं कहता हूँ आप तो कम से कम लाभ ले लें, बच्चों को देखा जाएगा, पंद्रह बीस साल के बाद उनसे भी लाभ ले लेंगे वो। <laughs> आप लेना शुरू करो। लेकिन जब बच्चे हल्ला मचाते हैं, अच्छा ये भी एक समस्या है, बच्चे लेके ही आएंगे माता पिता, कहाँ जाएंगे, इन लोगों को छुट्टी है, किसी के सामने बच्चे नहीं हैं, लेकिन आप लोगों की तो मजबूरी है, ये भी सच है। जब आपको सत्संग सुनत बच्चे लाना है, लेकिन साथ साथ में आप ये भी कोऑपरेट करिए, ये भी सहयोग देना शुरू कर दीजिए, बच्चे को संभालो, ये भी तो जिम्मेदारी है। अच्छा मान लो नहीं मान रहा है, थोड़ा अलग जाके बैठ जाओ उस पर कुर्सी लेकर के, वहीं से बैठ के सुनो, ताकि यहाँ व्यवधान ना हो। अब देखो मेरा एक डेढ़ मिनट चला गया आप लोगों को ये बात बताने में। <laughs> सही है ना? अब मैं क्या बता रहा था वो भी विषयांतर हो जाता है। बहरहाल ये इतना सरल है जीवन को सही करना, और कोई हर आदमी में योग्यता है ना, आप सब में, आप हमेशा ध्यान रखो, हर आदमी में वह योग्यता कुदरत की ओर से मिली हुई है <clears throat> कि वह अपने जीवन को मन पसंद का बना सकता है। ये आप ध्यान दो, मन पसंद का आप बना सकते हैं। <clears throat> बस आपको जानना है कैसे मनपसंद का बनाना है, बस इतना ही है। ये तभी बाद में बताऊंगा मैं अगले सत्र में कि कैसे बनाना है। अभी तो केवल इतनी बता रहा, बात बता रहा हूं, आप में योग्यता है उसको याद करा रहा हूं। उसी तरह से हनुमान अपनी शक्ति को भूल गए थे ना, हनुमान, हनुमान अपनी शक्ति को भूल गए थे, याद दिलाए जामवंत, अरे नहीं भाई बहुत शक्ति है, आप सागर पार कर सकते हो। सागर नहीं, आप सातों समुद्र पार कर सकते हो। आप सागर नहीं भव सागर, मैं क्या कहना चाहता हूं, आप भव सागर पार कर सकते हो, ये योग्यता है। हनुमान जी को तो याद दिलाए भव सागर पार कर सकते हो, और आपको KABIR साहब की याद दिलाते हैं भव सागर पार कर सकते हो, इतनी योग्यता है। लेकिन उस योग्यता का इस्तेमाल करो तब आप, आपके भीतर की योग्यता का इस्तेमाल आपके अलावा कोई दूसरा नहीं करेगा। इस बात को समझो जरा से। हमारी योग्यता का इस्तेमाल, आपकी योग्यता का इस्तेमाल आपके अलावा कोई दूसरा नहीं करेगा। कैसे? मान लो हम में से कोई ऐसा हो जो चित्रकारी करता है, उसमें एक योग्यता है कि वो सुंदर चित्र बनाए। अब वो चित्र की, उसकी चित्रकारी की योग्यता को दूसरा कैसे इस्तेमाल करेगा? वही तो करेगा। यदि किसी में भजन गाने की योग्यता है तो वही तो अपनी योग्यता का इस्तेमाल करेगा। किसी में सुंदर भोजन बनाने की योग्यता है, उस योग्यता का इस्तेमाल वही तो करेगा। अब योग्यता का इस्तेमाल जब नहीं करते हैं तो धीरे धीरे योग्यता क्षीण होती चली जाती है। पढ़ने और लिखने की ही योग्यता बहुत दिन तक छोड़ दोगे तो जिस ढंग से पहले पढ़ पाते थे और लिख पाते थे वो स्पीड नहीं रह जाएगी।
नहीं रह जाएगी, क्योंकि जो योग्यता, जो शक्ति मिली है, उस शक्ति का जब उपयोग नहीं करते हैं तो वो शक्ति खोती चली जाती है। जैसे मैं उदाहरण दूं, जैसे मेरे हाथ है, दाहिना हाथ, जिससे मैं अच्छी तरह से अपने जीवन व्यवहार का काम कर सकता हूं, लेकिन ये शक्ति है इसमें, योग्यता है इसमें, लेकिन इस हाथ को लेकर मैंने ऐसे पीछे रख दिया और बांध दिया इसको। छः महीना, साल भर, दो साल, चार साल, पाँच साल बांधा रख गया, पांचों साल तक बांधा रखा, दस साल बांधा रख गया। अब इसके बाद में इसको निकाल करके चाहूं कि वैसे ही करो जो दस साल पहले करते थे, संभव है? संभव है ऐसा? संभव नहीं है। क्यों? अब वो योग्यता, वो जो शक्ति थी वो क्षीण हो गई है, क्षीण हो गई है। ऐसे ही हम सब में योग्यता है। क्या योग्यता है? अच्छा करने की, गलत को छोड़ने की। करते ही नहीं उसी की योग्यता का इस्तेमाल। और जब करना शुरू कर देंगे, देखो ये अलग चीज है, हाथ वाली, ये भौतिक है, लेकिन जो आपके भीतर आंतरिक शक्ति है ना, जब उसको एक्टिवेट कर दो, सच तो ये है, उसको फिर से एक्टिवेट कर दो, बस स्टार्ट हो, फिर से काम आने लग जाएगा। आपको कहने, मेरा कहने का मतलब यह है कि कोई कह सकता है मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं, मेरे पास धन नहीं है, तो बिना पढ़े लिखे तो आप गलत तो कर सकते हैं ना। और क्लियर करूं इसको, बिना पढ़े लिखे यदि आप बीड़ी पीना शुरू कर सकते हैं तो बीड़ी छोड़ने के लिए पढ़ना लिखना नहीं पड़ेगा, ये मेरा कहना है। आप बिना पढ़े लिखे बीड़ी पीना छोड़ भी तो सकते हैं, बिना पढ़े लिखे आप गाली देना भी तो छोड़ सकते हैं, बिना पढ़े लिखे क्रोध करना भी तो छोड़ सकते हैं। आप कहेंगे नहीं जी अब तो क्रोध करते करते बहुत दिन हो गए, पढ़ना लिखना पड़ेगा तब छोड़ूंगा। नहीं, छोड़ सकते हैं। चोरी करना छोड़ सकते हैं बिना पढ़े लिखे। किसी ने बहुत सुंदर कहा है, शायद ये प्लेटो ने कहा है, जिस काम को करने की ताकत हम में है उस काम को न करने की भी ताकत हम में है। इसको याद रखो। मेरा मतलब है आप जिस कदम कदम करके यहाँ तक आए, घर से चलकर यहाँ तक आए, वैसे ही आप घर लौट भी सकते हैं, ये मैं कहना चाहता हूँ। क्या आप कह सकते हैं कि मैं केवल सत्संग तक आ सकता हूँ, सत्संग से नहीं लौट सकता हूँ? वही याद करो, अंगद ने कहा ना, मैं सागर उस पार जा तो सकता हूँ लेकिन वहां से लौट नहीं सकता। ऐसा नहीं है। आप जैसे घर से यहां तक आए वैसे ही यहां से घर लौट सकते हैं। आप जिस सिस्टम से आपने क्रोध करना शुरू किया है तो क्रोध को छोड़ भी सकते हैं, ये सच है। झूठ को छोड़ भी सकते हैं, हर गलतियों को छोड़ सकते हैं आप, हर गलतियों को छोड़ सकते हैं और जीवन को सुंदर बना, और हर गलतियां नहीं, हर अच्छाइयों को ग्रहण कर सकते हैं। इतनी बात और है, हर अच्छाइयों को ग्रहण कर सकते हैं। और इसके लिए यह भी नहीं है कि आपको मुहूर्त निकालना है, समय निकालना है। अरे नहीं, रोज अच्छा काम करने के लिए हर दिन अच्छा होता है, अच्छा काम करने के लिए हर दिन अच्छा होता है, और गलत काम करने के लिए कोई दिन अच्छा नहीं होता है, कोई दिन अच्छा नहीं होता है। लेकिन अच्छा काम करने के लिए लोग मुहूर्त निकालते हैं। घर प्रवेश करना है, मुहूर्त निकाल लो। बेटी की शादी करनी, मुहूर्त निकाल लो। शराब पीने वाले मुहूर्त नहीं निकालते हैं, गाली देने वाले मुहूर्त नहीं निकालते हैं, है ना, चोरी करने वाले मुहूर्त नहीं निकालते हैं। आप अच्छे के लिए मुहूर्त निकालते हैं। जीवन बदलने के लिए क्या मुहूर्त निकालने की जरूरत है? बस है आज, आज ही शुभ मुहूर्त है, इससे बड़ा शुभ मुहूर्त नहीं। कल मत देखो 22 तारीख को राम राज्य आएगा। आपको क्या लगता है राम राज्य आएगा? आपको लगता है ऐसा कल से राम राज्य आ जाएगा? ये जितने चोर हैं सब ठीक हो जाएंगे? ये जितने हिंसा के ठीक हो जाएंगे? गाय का कटना बंद हो जाएगा? ये शराब का बिकना छत्तीसगढ़ में बंद हो जाएगा? आपको लगता है राम राज्य आएगा? धोखे में मत रहो कि राम राज्य आ जाएगा। राम राज्य बाहर कभी नहीं आएगा, ये बता देता हूं आपको। राम के समय राम राज्य नहीं था, आज कहां से आएगा? सही कह रहा हूं। मंथरा कब थी? राम के समय वही तो थी। और ऋषि मुनियों को कब मारे जाते थे? राम के समय ही तो मारे जाते थे। सीता का हरण कब हुआ? राम के समय ही तो हुआ है। सब कुछ वही से होता रहा, आज भी वही होगा। राम राज्य आपको लाना है तो आपके भीतर आ सकता है वो, बस आप भीतर में राम का राज्य स्थापित कर सकते हैं। कब? जब आपका भीतर पवित्र होगा तब। और जब गंदगी है, जब गंदगी, जब तक गंदगी है, कचरा है, तब तक रावण राज्य समझो। राम राज्य कब आ गया? पवित्रता, अंतस की पवित्रता हो, वही पवित्रता का काम करना है हम सबको, जिसका भीतर पवित्र है। ये मेहनत बहुत जरूरी है कि मैं भीतर की कैसे सफाई करूं। KABIR साहब की पंक्ति याद करो कि जो तू सांचा बाणिया सांची हाट लगाओ, अंदर झाड़ू दे के कूड़ा दूरी बहाओ। वो अंदर अंतस को वो झाड़ू लगाना है, वो सफाई होगी। और जिसकी भीतर की सफाई हो गई ना, वो राम राज्य हो गए। कहा भी ये बहुत पुराना भजन है, तूने आंगन नहीं बुहारा कैसे आएंगे भगवान। तो कौन सा आंगन? वो हृदय आंगन की बात है, उसकी सफाई। और उसके कचड़े, कचड़े क्या हैं? यही राग, द्वेष, लड़ाई, झगड़ा, ईर्ष्या, वैमनस्य, घृणा, नफरत, ये सब कचड़े हैं। उस कचड़े की सफाई कर दो, इसकी जगह में ले आओ प्रेम और मैत्री को ले आओ, करुणा और क्षमा को ले आओ। ये जब आ जाते हैं तो फिर ये विकार निकलने लगते हैं। तो ये काम, ये मेहनत करना, ये कैसा नहीं कि कोई यहाँ गिफ्ट में दे आपको, कोई ऐसा हो जाएगा, चाहे आपकी सरकार बदले, चाहे मंदिर में हजार मूर्तियों की स्थापना हो जाए, कुछ भी हो जाए, आपका जीवन नहीं बदलेगा, ये जान लो। अखंड पाठ हो जाए, राम और मानस की प्रतियोगिता हो जाए, आपका जीवन नहीं बदलेगा। आपका जीवन कब बदलेगा? जब आप बदलेंगे। बस आपके बदलने से ही जीवन बदलेगा। और जीवन जब बदल देंगे तो जीवन में सुख शांति का अनुभव होने लग जाएगा। यह योग्यता हम सब में है। जीवन को कैसे बदलना है इसकी चर्चा शाम वाले सत्र में करेंगे, यदि आप लोग उपस्थित रहें तो। ठीक है।